पहले नासा, रूस और चीन और अब भारत क्यों चांद को अपनी मुठी में करना चाहती है पूरी दुनिया और क्या है चंद्रमा से जुड़े वो डार्क सीक्रेट्स जो स्पेस एजेंसिया हमसे छुपा रही है जानेंगे धर्ती से चांद तक के इस रोमांचक सफर के बारे में दोस्तों भारत के चंद्रियान तीनने का विक्रम लैंडर चांद की सतह पर सौफ्ट लैंडिंग करेगा वहीं रूस का लूना 25 भी चांद की तरफ रवाना हो गया है जबकि साल 2024 में नासा भी अपने आर्टेमिस प्रोग्राम के तहट एक बार फिर वैज्यानिकों को यानि एस्ट्रोनाट्स को चांद पर भेजने वाला है और चीन भी जल्द ही एक और मून मिशन करने वाला है लेकिन अब सवाल आता है कि इन सभी देशों को चांद पर ऐसा क्या दिख गया जो चारों और चांद पर पहले पहुँचने की होड मची हुई है और चांद से जुड़े ऐसे कौन से रहस्य है जिनसे से परदा उठाते ही हमारा चांद को देखने का नजरिया ही बदल जाएगा जानेंगे प्रिथवी से चांद तक के इस रोमान्चक सफर की कुछ खास बातें तो जल्दी से अपनी कुर्सी की पेटी बांध लीजिए और पूरा वीडियो जरूर देखिए दोस्तों चांद हमारी प्रिथवी से 3,84,400 किलो मीटर दूर है और अगर हम सीधा रास्ता पकड़ते हैं तो इसी के आसपास डिस्टेंस में ही हम चांद की सतह पर पहुँच जाएंगे जबकि भारत के चंद्रियान 3 के रास्ते से हमें चांद पर पहुँचने में 42 दिन लगेंगे क्योंकि चंद्रियान 3 ने चंद्रमा की तरफ जाने का अंडाकार रास्ता चुना है जिसमें वो पहले प्रिथवी के चक्कर लगा कर चांद की ओर एक लंबे रूट से बढ़ेगा और फिर चांद के चक्कर लगा कर लैंडिंग करेगा हालांकि यह रास्ता काफी किफायती तो है लेकिन इसमें हमें एस्ट्रोनाट के लिए बहुत खाना, ओंक सीजन और पानी की जरूरत पड़ेगी जिसे स्टोर करने के लिए बड़ा स्पेसक्राफ्ट चाहिए होगा और इस रास्ते से जाने पर 30,00,00 किलोमीटर की दूरी तै करके हम काफी ठक भी जाएंगे इसलिए चलिए, हम अमेरिका और रूस वाले सीधे रास्ते से ही चांद की तरफ चलते हैं और इस रास्ते से हमें चांद पर पहुँचने में 4-5 दिन लगेंगे जब स्पेस क्राफ्ट का लैंडर आपको चांद पर उतारेगा तो बाहर आने के लिए आपको सबसे पहले अपना स्पेस सूट पहनना होगा क्योंकि चांद पर काफी पतला वातावरण है और इसमें ऑंक सीजन मौजूद नहीं है इसी वजह से सांस लेने के लिए आपको स्पेस सूट के पीछे लगे अक्सीजन सिलेंडर का सहारा लेना होगा स्पेस सूट पहनने के बाद जब आप चांद की सतह पर कदम रखेंगे तो खुद को काफी हलका महसूस करेंगे दरसल चंद्रमा का गुरुत्वा कर्शन प्रिथवी से 6 गुना कम है इसलिए अगर प्रिथवी पर आपका वजन 60 किलोग्राम है तो चांद पर यह सिर्फ 10 किलोग्राम हो जाएगा इसी वजह से पहली बार चांद पर कदम रखते ही शुरुआत में आपका बैलन्स बिगड़ेगा और आप चलने के बजाए उच्छलते हुए नीचे भी गिर सकते हैं इसलिए चांद की सतह पर संभल कर कदम रखना जरूरी है खैर अब चांद की सतह की बात करें तो यहां पृत्वी की तरह सीधे रास्ते नहीं बने हुए हैं बलकि चांद की सतह उबढखा बढ़ है और यहां जगह जगह पर चटाने, पहाड और बड़े-बड़े क्रेटर यानी गड़े हैं चांद पर यह गड़े तो 20 सालों से गिर रहे उलका पिंडों की वजह से बने हैं और यह 100 सेंटीमीटर से लेकर 25 किलोमीटर तक बढ़े हैं वहीं चांद की मिट्टी यानी की lunar soil बिलकुल ज्वाला मुखी से निकलने वाली राख जितनी पतली है और इसका रंग भी पृत्वी की मिट्टी से ज्यादा डार्क बिलकुल सीमेंट की तरह होता है इस मिट्टी में खुरदरापन न होने की वजह से आप जैसे ही इस पर कदम रखेंगे तो आपके पैरों के निशान बन जाएंगे जिस वजह से चांद पर सबसे पहले कदम रखने वाले एस्ट्रोनौट नील आर्म स्ट्रॉंग और बज एल्डरिन के पैरों के निशान आज भी मौजूद है अब चांद की खूबसूरत जमीन देखने के बाद साथियों आप अपनी नजरें जब उपर की तरफ करेंगे तो आपको हमारी पृत्वी भी दिखाई देगी जैसे पृत्वी पर चांद का उदय होता है वैसे ही चांद पर भी पृत्वी का उदय होता है बस फर्क इतना है कि पृत्वी से देखने पर चांद काफी छोटा लगता है और चांद से देखने पर पृत्वी बहुत बड़ी दिखाई देती है और यहां से धर्ती की खूबसूरती देखकर आप खुश हो जाओगे अब अगर आप चांद के उत्तरी धुरुव पर लैंड करोगे तो आपको अपने आसपास भूत काल में फहले हुए स्पेस मिशन के स्पेस क्राफ्ट और सैटेलाइट के टुकडों के साथ प्लास्टिक बैग में भरा हुआ कूडा भी दिखेगा ये कूडा नासा के उन 12 एस्ट्रोनाट्स ने फेंका है जो चांद पर जा पाए दरसल इन बैग्स में इनका मलमूत्र और खाने के रैपर्स और बिस्किट है वहीं अगर आप चांद के दक्षणी ध्रुव पर उस जगह उतरते हैं जहां चार साल पहले चंद्रियान दो क्रैश लैंड होकर गिरा था तो वो आज भी आपको उतनी बुरी कंडीशन में ही मिलेगा क्योंकि क्रास लैंड होने के बाद न तो वह बारिश और ना ही तूफानी बवंडर से रूबरू हुआ है इसलिए अगर आप उसे अपने स्पेस क्राफ्ट में फिट करके प्रिथवी पर वापस ले आए तो उसे ठीक करके वापस भीजा जा सकता है दोस्तों आप यह तो जानते ही होंगे कि स्पेस के सभी आपजेक्ट्स पर अचानक उलका पिंडों की बारिश हो जाती है यह तो अच्छा है कि प्रिथवी की मैगनेटिक फील्ड इन उलका पिंडों को या तो साइड में धकेल देती है या फिर ग्रेविटी और एट्मोस्फियर इसे धर्ती तक पहुँचने के पहले ही जला कर राख कर देते हैं लेकिन चान्द की मैगनेटिक फील्ड प्रिथवी के मुकाबले काफी कमजोर है इसकी ग्रेविटी भी कम है और यहां घना वातावरन भी मौजूद नहीं है इसी वजह से चान्द पर लगातार उलका पिंडों की बारिश होती रहती है ऐसे में कोई भी उलका पिंड गिरकर आपको पलभर में मौत के घाट उतार सकता है इसलिए आपको उलका पिंडों पर नजर लगाए बैठे कमांड सेंटर के वैज्यानिकों से लगातार संपर्क बनाए रखना होगा अब अगर आप सोच रहे हैं कि आप अपने किसी दोस्त या फिर लाइफ पार्टनर को चांद पर साथ लेकर जाकर गप्पे लड़ाते हुए अपने मून मिशन पर काम करें तो आपको बता दें कि ऐसा मुम्किन नहीं है क्योंकि चांद पर वातावरण न होने की वजह से साउंड वेब चल नहीं पाते यानि कि अगर आप अपने साथ ही को कुछ बोलेंगे तो वह आपके होंट हिलते हुए तो देखेगा लेकिन आपकी आवाज नहीं सुन पाएगा इतना ही नहीं चांद पर आपको अपनी आवाज तक नहीं सुनाई देगी मानो जैसे मोबाइल की तरह किसी ने आपको भी साइलेंट मोड पर डाल दिया है हालांकि एस्ट्रोनौट चांद पर एक द्रिश्च स्पेस सूट पहनते हैं जिसमें साउंड पुष करवाने के लिए नाइट्रोजन और ओंग सीजन की मदद से कृत्रिम वायुमंडल बनाया जाता है साथ ही इन्हें एक माइक्रोफोन वाली हेड़फोन पहनाई जाती है जिसके जरीए यह अपने साथ ही और कमांड सेंटर की आवाज सुन सके और जवाब भी दे सकें अब दोस्तों चांद पर अपने काम को पूरा करके जब आप सोने जाएंगे तो सुबह आपको सूरज की रोशनी नीम से नहीं जगाएगी क्योंकि चांद को अपनी धुरी पर घूमने में 28 दिन लगते हैं जिस वजह से चंद्रमा पर एक दिन 14 दिन का होता है और 14 दिन की रात होती है यानि कि वहां का एक दिन प्रिथवी के 28 दिन के बराबर होता है हम चांद का सिर्फ एक हिस्सा आज तक देख पाएं हैं और अगर आप चांद के पिछले हिस्से के अंधेरे वाले इलाके पर पहुँच गए तो आपके साथ काफी खौफनाक चीजें हो सकती है बता दें कि चांद पर कई सालों से सोच कर रहे कुछ वैज्यानिकों का यह भी कहना है कि भूत काल में वहां कोई एलियन सभ्यता बसी थी चंद्रियान एक ने चांद की सतह पर वाटर आईस और हाइड्रोपलस के रूप में पानी की खोज की है जो इनसानों के जीवन के लिए काफी जरूरी है इसके अलावा अंतरिक्ष में चांद ही पृत्वी के सबसे करीब है इसलिए भविश्य में वहां जाकर बसना हमारे लिए काफी किफायती साबित होगा वहीं यहां पर हम एक और स्टेशन भी बना सकते हैं इन्ही कारणों की वजह से सभी स्पेस एजनसी चांद में सबसे ज्यादा दिलचस्पी दिखाती है तो दोस्तों अगर भविश्य में मौका मिले तो क्या आप चांद पर जाकर बसना चाहेंगे अपनी राय कमेंट में जरूर बताएं आज के लिए इतना ही आपकी आखरी जिम्मेदारी इस वीडियो को लाइक करके शेयर करने की है इसे ज्यादा से ज्यादा मित्रों तक शेयर करें ताकि उन्हें भी जानकारी मिल सके और भी ऐसी ही नालेजेबल वीडियो के लिए अपने भरोसे मंद चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन को आल पर सिलेक्ट करना बिलकुल ना भूलें वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद